Hello friends, welcome to my YouTube channel. Guys, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कार्यालय अधिष्ठाता शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय दतिया की। जी हाँ, पैरामेडिकल कोर्स में एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है दतिया मेडिकल College से। पंद्रह चार दो हज़ार तेईस का ये नोटिफिकेशन है। तो चलिए देखते हैं दतिया मेडिकल College में कौन-कौन से कोर्स कराए जाते हैं। आप देखेंगे शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय दतिया में शैक्षणिक सत्र 2022-23 के लिए निम्नानुसार पैरामेडिकल पाठ्यक्रमों में प्रवेश हेतु आवेदन पत्र दिनांक 15/4/2023 से 1/5/2023 तक आमंत्रित किए जाते हैं। तो 15/4/2023 से आपके फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं और अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो है 1/5/2023। अब हम देखेंगे कौन-कौन से कोर्स यहाँ से कराए जाते हैं, कितनी सीट्स हैं। पहला जो कोर्स है वो है diploma in medical lab technician का। टोटल इसकी 40 सीट्स हैं, 2 साल का कोर्स है और आपको ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से, और जिसमें जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए कम से कम 40% अंक होना चाहिए और आरक्षित श्रेणी के उम्मीदवार के लिए 33% अंक यहाँ पे होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे ओटी टेक्नीशियन का सर्टिफिकेट कोर्स कराया जाता है, 40 सीट इसकी हैं, एक वर्ष का कोर्स है। तो आप देख सकते हैं दतिया मेडिकल College में केवल दो कोर्स कराए जाते हैं, एक आपका है diploma in medical lab technician, एक है आपका सर्टिफिकेट इन ओटी टेक्नीशियन। अब आप देखेंगे उपरोक्त दर्शाई गई सीटों में कमी एवं वृद्धि हो सकती है, सभी श्रेणी के उम्मीदवार जनरल के रूप में सम्मिलित हो सकते हैं। आवेदन पत्र का प्रारूप व नियम शर्तों की विस्तृत जानकारी महाविद्यालय की website Datia medical college dot com से डाउनलोड किया जा सकती है। जो भी जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको छः सौ रुपये का पेमेंट करना होगा और जो भी आरक्षित वर्ग के उम्मीदवार हैं ओबीसी, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट के लिए चार सौ रुपये का पेमेंट करना होगा। पेमेंट का मोड है ऑफलाइन। आपको चार सौ रुपये का डीडी शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय ऑटोनोमस सोसाइटी दतिया के नाम से बनवाकर जमा करें। आपकी फीस कैसे जमा होगी? आपको एक डीडी बनवाना होगा बैंक से। ये जो भी ओबीसी, एससी, एसटी कैंडिडेट है उनको चार सौ रुपये का, जनरल कैंडिडेट को छः सौ रुपये का। यहाँ पे आप देख सकते हैं डीडी का नाम, डीडी आप किसके नाम पर बनवाएंगे? शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय दतिया ऑटोनोमस सोसाइटी दतिया के नाम से बनवाना है। और आप जो फॉर्म भरेंगे उसमें संलग्न सूची अनुसार वांछित दस्तावेजों की अभिप्रमाणित प्रतियों एवं उपरोक्तानुसार आवेदन पत्र का डीडी सहित शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय उनतीसवीं बटालियन के पास एन एच चवालीस जिला दतिया में कार्यालयीन समय एक पाँच दो हज़ार तेईस तक शाम चार बजे तक व्यक्तिगत डाक के साथ जमा कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं। सबसे पहले आपको बैंक में जाकर एक डीडी बनवानी है छः सौ रुपये की जनरल कैंडिडेट के लिए, चार सौ रुपये की ओबीसी, एससी, एसटी कैंडिडेट के लिए आप डीडी बनाएंगे। इसके बाद आपको एक आवेदन पत्र का प्रारूप मिलेगा इसी पीडीएफ में, तो इसमें आपको सारी इन्फॉर्मेशन फिलअप करनी है जो जो वो मांग रहे हैं। इसके बाद आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं जो जो यहाँ पे मांगे जा रहे हैं उनकी फ़ोटोज़ कॉपी का, फ़ोटो कॉपीज़ का एक सेट बनाना है। उस सेट को अपने इस फॉर्म में अटैच करना है और सारे आपकी जो कॉपीज़ हैं उस पर आपको साइन करना है। और आपने जो चार सौ रुपये की डीडी बनवाई थी या छः सौ रुपये की डीडी बनवाई थी उसको इसी फॉर्म के साथ अटैच करना है, जिसे आपको स्पीड पोस्ट कर देना है। स्पीड पोस्ट आपका होगा पोस्ट ऑफिस से, या फिर आप स्वयं जाकर भी दतिया मेडिकल College में जमा कर सकते हैं। लास्ट डेट है एक पाँच दो हज़ार तेईस शाम चार बजे तक। लास्ट डेट के पश्चात अगर आप अप्लाई करेंगे तो इस पर कोई भी विचार नहीं किया जाएगा। पाठ्यक्रम में प्रवेश मेरिट के आधार पर होगा और इसके लिए आपको ऑफलाइन काउंसलिंग में भाग लेना पड़ेगा। काउंसलिंग का विस्तृत शेड्यूल वेबसाइट पर अपलोड है, इस वीडियो में भी हम देखेंगे। काउंसलिंग में भाग लेते समय अभ्यर्थी द्वारा आवेदन प्रस्तुत करते समय आवेदन के साथ संलग्न किए गए अभिप्रमाणित दस्तावेजों की मूल प्रतियों एवं निर्धारित शिक्षण शुल्क के साथ लेकर आना सुनिश्चित करें। तो जब आप काउंसलिंग में जाएंगे तो आपने जो जो फोटो कॉपीज़ यहाँ पे लगाई हैं उन सबको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं। तो ये है आवेदन पत्र का प्रारूप। यहाँ पे आप देख सकते हैं शैक्षणिक सत्र 2022-23 के लिए फॉर्म इस प्रकार से बनना है। सबसे पहले आपको एक यहाँ पे फ़ोटो लगानी है, आपने जो डीडी बनवाई है उसका यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट नंबर, डेट और कितने रुपए की बनवाई है वो लिखना है। आपको यहाँ पे अपना नाम, सेक्स, कैटेगरी, फादर्स नेम, पिता का व्यवसाय, मोबाइल नंबर, माता का नाम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो जो कुछ भी मांगा जा रहा है ये सब आपको भर देना है। इसमें कोई भी डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं या instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे एड्रेस यहाँ पे लिखा हुआ है और कुछ और इंस्ट्रक्शन यहाँ पे हैं जिन्हें आप देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन क्या मांगी जा रही है, तो ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के साथ। एज क्राइटेरिया है सत्रह से पैंतालीस। इसके बाद मेरिट सूची आपकी जारी होगी फॉर्म भरने के बाद। तो मेरिट सूची कैसे बनेगी, आपके ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में जितने नंबर नंबर हैं उस आधार पर यहाँ पर मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी। अगर एक से नंबर होते हैं तो जिसने फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में बायोलॉजी में अधिक नंबर प्राप्त किए हैं जिस कैंडिडेट ने, उसको यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। चलिए फीस देख लेते हैं। तो दो वर्ष का डिप्लोमा कोर्स अगर आप कर रहे हैं तो आपको बावन हज़ार नौ सौ दस रुपये का पेमेंट करना होगा फर्स्ट ईयर में, जिसमें से सैंतालीस हज़ार नौ सौ दस रुपये आपका शैक्षणिक शुल्क रहेगा, पाँच हज़ार रुपये आपकी सुरक्षा निधि रखेगी। इसके बाद सेकेंड ईयर की फीस सैंतालीस हज़ार नौ सौ दस रुपये यहाँ पर रहेगी। एक वर्ष का अगर आप सर्टिफिकेट कोर्स करते हैं तो आपको उनतालीस हज़ार छः सौ चार रुपये का पेमेंट करना होगा। और यहाँ पे आपको ग्रीन कार्ड सुविधा का लाभ नहीं दिया जाएगा। वहीं सुरक्षा निधि की बात करें तो पाँच हज़ार रुपये आपको सुरक्षा निधि जमा करनी होगी। और पूर्ण शिक्षा शुल्क जमा करने के पश्चात ही आपकी प्रवेश प्रक्रिया पूरी मानी जाएगी। सीट आवंटन के पूर्व सभी विद्यार्थी जिन्होंने काउंसलिंग में भाग लिया है उन्हें महाविद्यालय में स्वयं उपस्थित होकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना होगा। वेरिफिकेशन के उपरांत अभ्यर्थी काउंसलिंग के लिए पात्र होगा। सभी पाठ्यक्रमों के लिए एक ही आवेदन पत्र का प्रारूप है जिसको आपको भरना है, जो हम पहले देख चुके हैं। इसके बाद आपकी काउंसलिंग रहेंगी, पहले फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग होगी, सीट रिक्त बचेंगी तो सेकेंड और थर्ड राउंड की काउंसलिंग भी यहाँ पे कराई जाएगी। और एक सीएलसी राउंड की काउंसलिंग होगी जो आपका मॉपअप राउंड कहलाता है। अगर आपका एडमिशन नहीं होता तो आपको यहाँ पे मॉपअप राउंड की काउंसलिंग भी अटेंड करनी होगी, जिसमें आपको काफ़ी ज़्यादा चांस रहते हैं सीट्स मिलने के।
यहाँ पे प्रवेश के समय टीसी माइग्रेशन की ओरिजिनल कॉपी आपको जमा करनी होगी और टीसी माइग्रेशन के अभाव में आपको यहाँ पे एडमिशन नहीं दिया जाएगा और छः सौ रुपये की डीडी भी वापस नहीं की जाएगी। डॉक्यूमेंट्स ये आप देख सकते हैं इस प्रकार से लगने वाले हैं। इस पर एक और वीडियो आएगी बाद में डॉक्यूमेंट्स पर, तो आप चैनल से जुड़ी रहिएगा ताकि आपको कोई भी परेशानी ना जाए। तो फ्रेंड्स यही थी जानकारी जो कि मैंने आपको देना आवश्यक समझा। अगर अब भी आपको कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, thank you.